तो दोस्तों, make in India को मिला और एक बड़ा Success. हाल ही के इंटरनेशनल बिजनेस टाइम्स के रिपोर्ट में जानकारी दिया गया है कि Indian Army के द्वारा बैंगलोर बेस्ड एक कंपनी tonbo imaging company को स्पेशलाइज्ड साइट के ऑर्डर दिया गया है। दोस्तों, बैंगलोर बेस्ड इस कंपनी के लिए ये कोई पहला Success नहीं, बल्कि रिपोर्ट के मुताबिक इससे पहले भी कंपनी को कई तरीके के माइलस्टोन अचीव हो चुका है। इससे पहले इस कंपनी को इसी साल Bharat Dynamics Ltd के द्वारा एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था जिसके तहत कंपनी को Indian Army के लिए बनाए जाने वाले anti-tank guided मिसाइलों के लिए इंडिजनाइज सीकर निर्माण करना है। और हाल ही का जो ऑर्डर है उसके मुताबिक Indian Army के द्वारा कंपनी को indigenize specialized sight मतलब binoculars का ऑर्डर दिया गया है, जो कि Indian Army के स्पेशल फोर्सेस के द्वारा jungle और urban warfare दोनों में ही इस्तेमाल किया जाएगा। रिपोर्ट में यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि ये Indian Army की तरफ से दिया गया एक इमरजेंसी परचेस ऑर्डर है। इवन रिपोर्ट में यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि Army के इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट को आगे बढ़ाने के लिए हाल ही में ही दो सेट के स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंटों के ऑर्डर प्लेस किया गया है, जिनमें पहला ऑर्डर है 600 मल्टीफंक्शनल thermal imaging binoculars, जो कि टारगेट एक्विजिशन के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले binoculars होगा, जबकि दूसरा ऑर्डर multi-mission sight के लिए है, जो कि हेलमेट और हथियार दोनों के ऊपर ही लगाया जा सके और इसके लिए बैंगलोर स्थित tonbo imaging नामक इस कंपनी को ही चुना गया। जबकि रिपोर्टों में यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि ये जो टोटल Deal है इसका लागत 100 crore रुपया के आसपास है और इससे पहले छोटे बैच में ऐसे इक्विपमेंटों को हासिल किया गया जो कि Northern Command के द्वारा किया गया था। और दोस्तों, साथ में ये भी बताया जा रहा है कि जिन सिस्टमों को फिलहाल खरीदा जा रहा है अगर उसे 12 महीने के अंदर डिलीवर कर दिया जाता है तो शायद कंपनी को एक बहुत बड़े मात्रा का ऑर्डर भी प्लेस किया जाए। मतलब सिंपली ये जो ऑर्डर प्लेस किया गया है ये एक शुरुआत मात्र है जहां पे कंपनी के कैपेसिटी और इक्विपमेंटों की गुणवत्ता को भी जांचा जाएगा। जानकारी के मुताबिक कंपनी के द्वारा जो multi-mission-sight को प्रोवाइड किया जा रहा है ये अन्य ऐसे तरीके के इक्विपमेंटों के तुलना में काफी अधिक कॉम्पैक्ट भी है और साथ में क्लोज कॉम्बैट के लिए काफी बेहतरीन भी है। सोर्सेस के द्वारा अब ये भी कहा जा रहा है कि ये जो प्रोडक्ट है ये इतना यूनिक है कि एक ही साथ हेलमेट और हथियार दोनों के ऊपर ही इस्तेमाल हो सकता है। सोल्जर को खाली एक पुश बटन को दबाने का आवश्यकता है और क्लोज कॉम्बैट मिशन के दरमियान सोल्जर इसे आसानी से हेलमेट से निकाल के इन्फेंट्री हथियारों के ऊपर भी लगा सकेगा। इवन दोस्तों, जिस कंपनी से इन इक्विपमेंटों को हासिल किया जा रहा है उस कंपनी को लेके भी दावा है कि ये दुनिया में ऐसे कुछ गिने चुने कंपनियों में से एक है जो ऐसे इक्विपमेंटों का निर्माण करता है। और साथ में दावा ये भी है कि कंपनी के द्वारा निर्मित कुछ ऐसे इक्विपमेंटों को हाल ही में लद्दाख में हुए झड़प के दरमियान भी सर्वेलेंस मिशन के समय इस्तेमाल किया गया था। दोस्तों, फिलहाल इस तरीके के छोटे-छोटे ऑर्डर ऐसे स्वदेशी कंपनियों के लिए काफी अधिक महत्व है, क्योंकि ये जहां पे इन कंपनियों को बेहतरीन से बेहतरीन इक्विपमेंटों को निर्माण करने में प्रेरित करेगा तो वहीं पे आर्म फोर्सेस के जो इंडिजनाइजेशन है, मतलब जिस तरीके से आर्म फोर्सेस में फिलहाल विदेशी इक्विपमेंटों को हटा के स्वदेशी इक्विपमेंटों को शामिल करने का इरादा रखा गया है, उसे भी तेज गति से आगे बढ़ाया जा सकेगा। दोस्तों ये खाली एकमात्र इसी कारण से संभव हो पाया है क्योंकि आर्म फोर्सेस के द्वारा हाल ही के कुछ सालों में इंडिजनाइजेशन को काफी अधिक महत्व दिया गया है और हाल ही में डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा इंडिजनाइजेशन को आगे बढ़ाने के लिए जहाँ पे ऐसे लोकल कंपनियों को प्रेरित किया गया तो वहीं पे लोकल कंपनियों के महत्व को बढ़ाने के लिए कई सारे इक्विपमेंटों को विदेश से इंपोर्ट करने के लिए ब्लैक लिस्ट भी किया गया है, जिससे ऐसे कंपनियों को भारत में डिफेंस इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर करने में और अधिक प्रेरणा मिलेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।